दोस्तों, अब आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर फॉलो जरूर करना। आपके कोई भी क्वेश्चंस हो, कोई भी क्वेरीज हो Online सेलिंग से रिलेटेड, अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से रिलेटेड, आप मुझसे स्ट्रेट वहां पूछ सकते हो। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त rahul verma, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सबका मेरे चैनल techbin online में। उम्मीद करता हूं आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और स्वस्थ होंगे। बहुत सारे लोग यही सोचते हैं कि अगर प्रोडक्ट सस्ता रखेंगे तो वो बिक जाएगा। बिल्कुल बिकेगा, लेकिन उसमें आपको अपना प्रॉफिट मार्जिन कम रखना पड़ेगा। बहुत सारे लोग नुकसान में काम कर लेते हैं। कुछ ही ऐसे लोग होते हैं जो ये सोचते हैं, जिनका दिमाग उस साइड चलता है कि प्रोडक्ट को महंगा करके भी बेचा जा सकता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको चार ऐसे टिप्स दूंगा कि जिससे आप अपने प्रोडक्ट को महंगा करके बेच सकते हो। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना।
And she just jumping on my dick. I know she like it 'cause
दोस्तों, हो सकता है महंगे माल की बिक्री कम हो, लेकिन अपना प्राइस कम करना, अपना भाव कम करना उसका हल नहीं है। दूध में मलाई कम है लेकिन है जरूर। ऐसे ही महंगे माल के ग्राहक कम है लेकिन है जरूर। महंगे माल के ग्राहक कम है तो वहां पर कंपटीशन भी कम है। दोस्तों, कुछ चीजें बिकती ही इसलिए हैं क्योंकि वो महंगी होती हैं। महंगा माल बेचने के लिए अक्ल लगानी पड़ती है, अक्ल लगाओ तो सही। अच्छा, एक बात बताओ, सस्ता माल बेचने वालों की भीड़ में घुसकर माल बेचने से क्या आपकी मुश्किलें कम हो जाएंगी? नहीं होंगी। क्या क्या आपको डिसएडवांटेजेस हैं उसके? एक तो सबसे पहला डिसएडवांटेज, आपको कंपटीशन बहुत मिलेगा। दूसरा, आपको धक्के खाने पड़ेंगे। तीसरा, आपका प्रॉफिट मार्जिन बहुत कम हो जाएगा। चौथा, जैसे कि आपको पता है Online सेलिंग में पेमेंट 21 दिन के बाद है। तो ये सारे डिसएडवांटेजेस हैं। देखो, मैं तो एक चीज बोलता हूं, माल घटिया मत बेचो, माल बढ़िया बेचो। ठोक बचा के क्वालिटी दो और ठोक बचा के पैसे लो। दोस्तों, महंगा माल खरीदा क्यों जाता है? इसका एक रीजन है फीलिंग ऑफ इंपॉर्टेंस, दूसरों से अलग दिखने के लिए, दूसरों से विशेष दिखने के लिए। एक एग्जाम्पल देता हूं, अगर एक पूरे परिवार का काम 4 लाख रुपए की अल्टो से चल सकता है, लेकिन फिर भी 5 करोड़ रुपए की फरारी खरीदी जाती है, वो भी 2 सीटर। क्यों? दूसरों से अलग दिखने के लिए। इसका दूसरा रीजन स्टेटस, स्टेटस सिंबल। कुछ लोग सस्ता माल खरीद ही नहीं सकते, उनको सिर्फ महंगा माल ही चाहिए। समझ रहे हो मेरी बात को? देखो, एक कंपनी है मर्सिडीज, ठीक है, मर्सिडीज कल को ये ऐलान कर दे कि वो अपनी सारी गाड़ियों के दाम घटा रही है। अब उसकी गाड़ियों की रेंज 5 लाख रुपए से लेकर 10 लाख रुपए की है।
तो मर्सिडीज लेने वालों की भीड़ लग जाएगी, ठीक है। सारे मतलब जितने भी ये मारुति हुंडई लेने वाले हैं सब छोड़कर मर्सिडीज पे आ जाएंगे। लेकिन जो मर्सिडीज का अपना कस्टमर है ना, मर्सिडीज उसको खो देगी। जितने भी ये स्टेटस वाले लोग हैं ना, फिर कोई मर्सिडीज नहीं खरीदेगा। बेशक से मर्सिडीज के पास भीड़ आ गई हो, उसने अपने प्राइस कम कर दिए, लेकिन मर्सिडीज खुद का अपना एक स्टेटस सिंबल खो देगी। जितने भी हाई स्टेटस वाले लोग हैं वो सब मर्सिडीज को छोड़ के बीएमडब्ल्यू, ऑडी इन सब पे शिफ्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों कुछ चीज बिकती ही इसलिए है क्योंकि वो महंगी होती हैं। अब मैं आपको वो चार टिप्स देने जा रहा हूं जिससे आप अपने प्रोडक्ट को महंगा करके बेच सकते हो। पहला tip, no compromise with the quality. आपको अपनी क्वालिटी के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है। आप ठोक बजा के क्वालिटी दो और ठोक बजा के ही पैसे लो, ठीक है। अगर आप महंगा माल उनसे अगर आप महंगा चार्ज कर रहे हो तो उनको क्वालिटी भी आपको अच्छी ही देनी है। दूसरी चीज, आपको अपनी पैकिंग के साथ, अपनी पैकेजिंग के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है। पैकेजिंग ऐसी होनी चाहिए कि कस्टमर को प्रीमियम लुक दे, ठीक है। कस्टमर के पास प्रोडक्ट पहुंचे और वो खुश हो जाए, उसको लगना चाहिए हाँ भाई अगर ये चीज 2000 की है तो 2000 की वर्थ करती है। बेशक से आपको पैकिंग के ऊपर 100-150 रुपए ज्यादा खर्च करने हो। तीसरी चीज, डिफरेंट फ्रॉम अदर्स। आपके प्रोडक्ट में कुछ ऐसा होना चाहिए जो आपके प्रोडक्ट को औरों से अलग करता हो, चाहे उसका कोई लोगो हो, चाहे उसका कोई स्टेटस सिंबल हो, ऐसा आप कुछ तैयार करो जिससे आपका प्रोडक्ट औरों से अलग लगे। और चौथी चीज, अपने ब्रांड को हायर साइड पे ही रखना है, आपको दोनों साइड नहीं बनाने। अगर आप एक बड़ा ब्रांड बनाना चाहते हो, देखो एक बीएमडब्ल्यू की कार है, बीएमडब्ल्यू की सस्ती कार भी आती है, लेकिन उसकी सस्ती कार भी 30 लाख रुपए से शुरू होती है, वो आम लोगों के लिए महंगी है। तो ऐसे ही जो आपका ब्रांड है उसको, उसकी आपको एक स्टार्टिंग रेंज सेट करनी है और वो स्टार्टिंग रेंज सस्ती नहीं होनी चाहिए। अगर आपने रखा है कि आप सपोज हैंड बैग्स बेच रहे हो, उसकी स्टार्टिंग रेंज 1000 रुपए की है, तो आपके सारे बैग 1000 रुपए से स्टार्ट होंगे और उससे ऊपर ऊपर के होंगे, उससे नीचे का आपका कोई बैग नहीं होगा। तो इस तरीके से आपका जो भी प्रोडक्ट है आपको उसको एक ही कैटेगरी में सीमित रखना है कि अगर आपका प्रीमियम सेगमेंट है तो उसको प्रीमियम सेगमेंट में ही बेचो। समझ में आ रही है मेरी बात? तो दोस्तों ये चार टिप्स थे कि आप अपने प्रोडक्ट को कैसा महंगा करके बेच सकते हो। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में किसी और नए फ्रेश टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।